हेलो एवरीवन, स्वागत है Garden Tips By Sandhya में। व्यूवर्स, ये बेहतरीन से दिखने वाले साग हमारे बिहार और झारखंड में नोनी के नाम से जाना जाता है। सब बहुत कम ही लोग हैं जो इस साग के बारे में जानते हैं। ये देखा जाए तो इस साग में काफ़ी सारे हमारे Health Benefits के लिए रामबाण माना जाता है। इसमें पांच बीमारियों से लड़ने के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। B.p sugar समेत कई बीमारियों के लिए ये रामबाण है। फ्रेंड्स, बिहार और झारखंड में एक व्रत होता है जिसे जितियापर्व कहते हैं और जितिया व्रत पर्व में ये मुख्य रूप से जो पर्वतीन होती है उनके लिए ये साग खाना अनिवार्य माना जाता है। और साल में एक बार ऐसे तो ये साग को कोई किसी <laughs> ने तो खाना ऐसे बहुत कम पसंद करते हैं, लेकिन साल में एक बार इस जितिया व्रत में इस साग की वैल्यू और कीमत दोनों ही बढ़ जाती है। ऐसे देखा जाए तो इसमें काफ़ी सारे हेल्थ प्रॉपर्टीज़ भी पाए जाते हैं और देखने में ये लेगी लेगी से पत्तेदार सेल्कु-, सर्कुलेंट फैमिली से बिलोंग करने वाली ये साग में एक ऐसी खासियत है कि फ्रेंड्स, अगर आप इसे तोड़कर चार से पाँच दिन भी आप बिना पानी, खाद या मिट्टी के संपर्क में ना भी रखो तब भी ये साग न सड़ते हैं, न गलते हैं, न सूखते हैं। ये एज it is रहते हैं। शायद यही कारण होगा कि हमारे पूर्वजों ने इस साग को जितिया व्रत के लिए चुना होगा। देखने में साधारण से इसके स्वाद, अ, थोड़े से खट्टे और लसलसापन जो होता है ये हाथ, जिस कारण ये हमारे लीवर को डिटॉक्स भी करता है। तो फ्रेंड्स, ये जो नोनी का साग है इसके फ़ायदे बेमिसाल हैं। नोनी के साग में ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल सहित कई बीमारियों के खतरे को कम किया जा सकता है। इसमें कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। साथ ही इसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E, vitamin D भी पाया जाता है। नोनी के साग में एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाए जाते हैं। noni ka saag ऐसे डायबिटिक भी होता है, एंटी डायबिटिक भी होता है। यह हार्ट के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। साथ ये हमारे स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छा और बेहतरीन होता है। तो फ्रेंड्स, ये साधारण से दिखने वाले नोनी के साग में कोई नहीं जानता है कि इतने सारे गुण पाए जाते हैं और ये साल में एक बार पाए जाते हैं। इसे लगाना बड़ा ही आसान है ये, और इसे कोई भी केयर की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं है, जगह भी नहीं, इसके लिए बहुत मिट्टी की भी आवश्यकता नहीं है। थोड़े से भी आप अगर गमले में कहीं से भी ये अगर आपकी ये डाल मिलते हैं ऐसे, तो आप इसे गमले में रख दे, लगाने की भी कोई ज़रूरत ना हो, तो उससे ही ये इसके जड़ पतले पतले से होते हैं। मैं इसे दिखाती हूँ फ्रेंड्स निकाल कर। इसके जो देखिए ऐसे ऐसे इसमें जो जड़ होते हैं बिल्कुल पतले से होते हैं, तो ये आसानी से ये लत्तर जैसे फैल जाते हैं। और इसमें एक येलो कलर का फूल होता है जिसमें वो सीड बनाता है, और एक बार ये गमले में लगा ले तो इसके सीड जब गिरते हैं ना तो साल में एक बार खुद ब खुद ये बरसात में अपने आप उग जाते हैं। तो इसे अलग से ना लगाने की ज़रूरत है, ना मार्केट से ख़रीदने या नर्सरी से कोई झंझट नहीं है। इसे लगाना बहुत ही आसान है, थोड़े से जगह में भी ये फैल जाता है। जैसे ये हमारा ये एडेनियम का प्लांट है और इस गमले में देखिए ये खुद से उग गया है। तो मुझे पता है कि हमारे तरफ बिहार में ये जितिया व्रत में इस साग की काफ़ी महत्व बढ़ जाती है, तो मैं इसे इस व्रत के लिए रख देती हूँ और मैं व्रत में इसे यूज कर लेती हूँ। उसके बाद ये गमले खाली हो जाते हैं। देखिए मेरे छोटे से कंटेनर में भी ये खुद ब खुद उगे हुए हैं। तो फ्रेंड्स ये साधारण से दिखने वाले साग व्रत के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, जितिया व्रत के लिए भी और हमारे हेल्थ बेनिफिट के लिए भी काफ़ी अच्छे फ़ायदेमंद और रामबाण है। तो उम्मीद है आज का हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। तो okay viewers, bye bye, thank you.